एनालिसिस करके बताने वाला हूँ कि आने वाले ट्रेडिंग सेशन में गोल्ड में क्या मूवमेंट देखने को मिल सकती है। ये weekly analysis रहेगा, होल्डिंग बेस एनालिसिस रहेगा। यहाँ पे कोई भी इंट्राडे का रिकमेंडेशन नहीं है। आपको इंट्राडे लेवल चाहिए तो TELEGRAM CHANNEL जरूर ज्वाइन करिए। One of the best analysis एकदम फ्री प्रोवाइड कर रहा हूँ। ऑलरेडी पंद्रह हज़ार प्लस मेंबर ऐड हो चुके और वो अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट जनरेट कर रहे हैं। देखो यहाँ पे आपको एक बेसिक जानकारी देना चाहूँगा। मेरा सबसे बड़ा सब्सक्राइबर बेस है वो mcx commodities का है और mcx commodity का 95% एक्यूरेसी आपको सेम डे में प्रॉफिट बनाने वाला कोई भी लेवल प्रोवाइड नहीं कराएगा। ऐसा एक्यूरेसी आपको कहीं पर भी नहीं मिलने वाला है और जितने भी एक्यूरेसी यहाँ पे मिलने वाली है वो एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। कोई भी पेड यहाँ पे मेरा चैनल यहाँ पे mcx का नहीं है, तो आप ज़रूर फ़ायदा उठा लीजिए। One of the best analysis मैं आपको यहाँ पे mcx का प्रोवाइड कराता हूँ, साथ में साथ डॉलर्स के भी लेवल्स प्रोवाइड कराता हूँ। लाइव मार्केट में देखोगे तो अभी यहाँ पे चौदह डॉलर के आसपास गिरावट नजर आ रही है, zero point seven zero percent के आसपास यहाँ पे गोल्ड में गिरावट नजर आ रही है। काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि आपको यहाँ पे गोल्ड में बाइंग देखने को मिलती है। तो यहाँ पे आपको समझना चाहिए कि वो एक रिट्रेसमेंट है और रिट्रेसमेंट में आपको सेलिंग की अपॉर्चुनिटी ढूंढना है। क्यों? क्योंकि ऑलरेडी यहाँ पे गोल्ड में अच्छी खासी यहाँ पे बाइंग ऑलरेडी हो चुकी है। जिस तरीके से गोल्ड में बाइंग देखने को मिला वो मई तक बाइंग देखने को मिलता है हमेशा, और मई के बाद ऑटोमेटिकली डिमांड धीरे धीरे कम होते हुए आपको देखने को मिलती है। लाइव मार्केट में देखोगे तो 1963 डॉलर के आसपास अभी लाइव ट्रेडिंग हो रहा है। पिछले वाले काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि जब तक ये 1990 या 2000 के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करता तब तक आपको फ्रेश बाई की पोजीशन बिल्कुल नहीं बनाना चाहिए। आपको यहाँ पे सेलिंग की ही अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हो। लास्ट वाले वीडियो में आपने नहीं देखा होगा तो ज़रूर विजिट और चेकआउट कर लीजिए। लाइव मार्केट की बात करेंगे, क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? तो बिल्कुल आप यहाँ पे 1950 डॉलर के नीचे आप सेल की पोजीशन बना सकते हो। स्टॉप लॉस लगाना है तो 2000 का एक स्टॉप लॉस लगा दीजिए और 1900 तक के टारगेट के लिए आपको पोजीशन होल्ड करना है। आने वाले दिनों में जो सेल साइड के जो टारगेट रहेंगे कम से कम 1900 तक आपको गोल्ड डाउन साइड आते हुए देखने को मिलेगा। ध्यान में रखिए, जिसको फ्रेश बाय करना है तो कम से कम 2000 के ऊपर जब तक सस्टेन नहीं करता तब तक आप गोल्ड डॉलर में फ्रेश बाय मत करिए। आपके पास ऑलरेडी बाय की पोजीशन है तभी भी यहाँ पे ऐड मत करिए। लास्ट वाले वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि गोल्ड यहाँ पे थोड़ा बहुत ऊपर जाता है तो जो बायर्स है वो एग्जिट की पोजीशन यहाँ पे बना सकते हैं। ध्यान में रखना, आपको यहाँ पे गोल्ड में किसी को यहाँ पे पोजीशन ऐड करना है बायर्स के लिए तो कम से कम 1900 डॉलर आने दीजिए। 1900 डॉलर आता है तो एक आपके लिए बाइंग आप पोजीशन ऐड कर सकते हो, और जो फ्रेश बाय करना चाहते हैं वो 2000 के ऊपर सस्टेन करेगा तब बाय कर लीजिए, या 1900 का लेवल आता है तब आप यहाँ पे पोजीशन ऐड कर सकते हो। और जो सेलर्स बैठे हैं उनको अच्छा खासा प्रॉफिट हो रहा है या लॉस हो रहा है मुझे नहीं पता, लेकिन आप यहाँ पे 2000 के स्टॉप लॉस के साथ पोजीशन होल्ड कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। आने वाले दिनों में 1900 तक टारगेट के लिए आप यहाँ पे पोजीशन होल्ड कर सकते हो विद the stop loss of 2000। जब तक 2000 के ऊपर नहीं जाता तब तक आपको जो सेल की पोजीशन है वो एग्जिट नहीं करना है। तो ये एनालिसिस रहेगा आने वाले दिनों में डॉलर इंडेक्स में। बात करेंगे अभी एम सिक्स गोल्ड मेगा की। एम सिक्स गोल्ड मेगा में भी अच्छी खासी रिकवरी आपको देखने को मिल रही है। लास्ट वाले काफ़ी वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूँ कि गोल्ड इस रेंज के अंदर काफ़ी दिन से ट्रेड कर रहा है। अपसाइड का रेंज सिक्सटी वन सात सौ, इकसठ हज़ार सात सौ के रेंज में अपसाइड का रेंज और डाउन साइड का रेंज निकल के आ रहा है फिफ्टी नाइन तीन सौ। इसी थोड़े से चार पाँच परसेंट के बीच में लगभग लगभग दो महीने का समय बिता चुका है और ये ऊपर की तरफ थोड़ा सा भी जाता है तो एक सेलिंग प्रेशर आपको गोल्ड में देखने को मिलता है। तो क्या हम इस लेवल पे सेल की पोजीशन बना सकते हैं क्या? बिल्कुल नहीं। आपको जब तक फिफ्टी नाइन तीन सौ के नीचे जब तक ये सस्टेन नहीं करता है, ध्यान में रखना फिफ्टी नाइन तीन सौ के नीचे सस्टेन नहीं करता है तब तक आप फ्रेश सेल की पोजीशन मत बनाइए, क्योंकि यहाँ पे इस रेंज के अंदर मार्केट ट्रेड कर रहा है तो साइडवे जोन में जब मार्केट ट्रेड करता है तो आपको नहीं पता मार्केट अप साइड जाएगा या वो डाउन साइड आएगा। ओवरऑल ट्रेंड की बात करेंगे तो अभी भी ये अप ट्रेंड है। अप ट्रेंड के बाद जब ये फिफ्टी नाइन तीन सौ के नीचे सस्टेन करेगा तभी इसका ओवरऑल ट्रेंड क्या हो जाएगा, डाउन ट्रेंड स्टार्ट हो जाएगा। और आने वाले दिनों में जब ये डाउन ट्रेंड स्टार्ट होगा तो कम से कम आप सत्तावन हज़ार तक के लिए पोजीशन आप होल्ड कर सकते हो। और यहाँ पे किसी को फ्रेश बाय की पोजीशन बनाना है तो इसके ऊपर सस्टेन होने दीजिए। साठ हज़ार छः सौ के ऊपर ये सस्टेन करता है तो आप यहाँ पे फ्रेश बाय की पोजीशन बना सकते हो with the stop loss of fifty nine तीन सौ। छोटा सा स्टॉप लॉस के साथ आप बाय की पोजीशन होल्ड करके बासठ हज़ार का फर्स्ट टारगेट, तिरसठ हज़ार का सेकंड टारगेट के लिए पोजीशन आप गोल्ड में होल्ड कर सकते हो। इस लेवल पे आपको कुछ भी नहीं करना है। मेरे हिसाब से आपकी बाई की पोजीशन है वो भी एग्जिट कर लीजिए, सेल की पोजीशन है वो भी एग्जिट कर लीजिए, क्योंकि साइड में मार्केट में ना आपको ऊपर जाएगा ना नीचे जाएगा और काफ़ी दिन तक आपका पैसा ब्लॉक भी रह सकता है। ध्यान में रखिए, जो फ्रेश सेल करना चाहते हो वो फिफ्टी नाइन तीन सौ के नीचे और फ्रेश बाय करना चाहते हो वो साठ हज़ार छः सौ के ऊपर बाय करना चाहिए। और जिसके पास ऑलरेडी बाय है या सेल की पोजीशन है वो मेरे हिसाब से यहाँ पे पोजीशन आपको एग्जिट कर लेना चाहिए। तो कंप्लीट जानकारी मैंने गोल्ड मेगा के ऊपर भी बताने की कोशिश किया, साथ में साथ गोल्ड कॉमिक्स में भी बताने की कोशिश किया। कॉमिक्स में ट्रेड करना चाहते हो तो one of the best platform है ऑक्टाएफएक्स, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा या टेलीग्राम पे मैं भेजता रहता हूँ, उसके थ्रू भी आप डीमैट अकाउंट ओपन कर सकते हो। विद इन फाइव मिनट्स के अंदर आपका ट्रेडिंग अकाउंट ओपन हो जाएगा और लाइव मार्केट में आप डेमो ट्रेड कर लीजिए, उसके बाद लाइव मार्केट में फंड डिपॉजिट करके भी ट्रेडिंग कर सकते हो। ओनली गोल्ड में ट्रेड करना है तो ओनली एक हज़ार रुपये से भी आप ट्रेडिंग स्टार्ट कर सकते हो। मिलते हैं नए वीडियो टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।